Good morning students, Pooja ma'am here. Your next topic है आपका chapter-15 stat. इसमें हम लोग ने जो स्टैट पहले किया हुआ है, एक तो वो यूज़ होगा आपका मीन है, मोड है, मीडियन फाइंड आउट करना। इसमें कुछ हम टॉपिक करेंगे डिस्पर्जन। डिस्पर्जन क्या होता है? Measure of the variation of the items. जो आइटम्स में क्या है वेरिएशन आ रहा है उसका मेजरमेंट है। और डिस्पर्जन का जो मेजरमेंट है वो कॉमनली हम कौन सा यूज़ करते हैं? रेंज है, एवरेज, मीन, मतलब एवरेज मतलब मीन डेविएशन है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, इन सब का। तो पहले रेंज तो आपको पता ही है रेंज क्या होता है। अगर हम डाटा हमारे पास दिया हो तो हम सिंपल कैसे फाइंड करते हैं? हाईएस्ट माइनस लोएस्ट वैल्यू से। Range the difference between the value of the largest item and the value of the smallest item included in the distribution, मतलब हाईएस्ट माइनस लोएस्ट वैल्यू। ठीक है, ये तो हमने पहले किया हुआ है। हमारे पास डाटा होगा मान लो कोई भी, जैसे ये मान लो 75 है, 95 है, 85 है, 105 है, 1115 है, 125 है। तो इसमें से हाईएस्ट वैल्यू आपकी 125 है, लीस्ट वैल्यू आपकी क्या है, अ, 75 है। ठीक है, तो 125 माइनस 75 करके आपके पास क्या आ जाएगा, रेंज आ जाएगा। मेन टॉपिक आपका मीन डेविएशन फ्रॉम मीन है। मीन डेविएशन फ्रॉम मीन या एवरेज डेविएशन, एक्चुअल में ये क्या चीज़ें हैं? अ, मीन डेविएशन फ्रॉम मीन का मतलब है जो डेविएशन हमने मीन से निकालनी है, ठीक है, उनका सम। ठीक है, इसमें हमारे पास क्या है, जैसे ये इंडिविजुअल सीरीज़ का आपका क्वेश्चन है। फर्स्ट पहले आपके पास डाटा दिया हुआ एक्स आई, जिसको हमने एक्स आई लिख दिया, 12 3 18 17 4 9 17 19 20 15 8 17 2 3 16 11 3 1 0 5। ठीक है, ये आपका क्या है, टैबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, इसका मीन निकालना है। मीन आपको पता ही है इंडिविजुअल सीरीज का कैसे निकलता है, सम ऑफ ऑल अपॉन में number of all, X bar is equal to sigma X I upon में एन। सभी का प्लस कर दो, इन सभी का प्लस करके हमारे पास 200 आ गया। 200 अभी काउंटिंग में कितनी है हमारे पास, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, बाई 20 किया तो हमारे पास मीन आ गया 10। अब क्या करना है, मीन डेविएशन फ्रॉम मीन निकालने के लिए डेविएशन निकालना पड़ेगा मीन से। तो X I minus X bar निकाल लो, सभी एक्स आई में से एक्स बार को माइनस कर दिया तो हमारे पास आ गया 12 minus ten, 3 minus ten, 18 minus ten, 17 minus ten, 4 minus ten, 9 minus ten, 17 minus ten, ये सब आ गया। ठीक है, उसके बाद हमने क्या करना है, modulus value of the X I minus X bar निकालना, मतलब जो नेगेटिव है उसको पॉजिटिव बना देना है। पॉजिटिव तो पॉजिटिव रहेंगे, जैसे माइनस सेवन सेवन बन गया, माइनस सिक्स सिक्स बन गया, इन सबको पॉजिटिव बना दिया। अब X I minus X bar की जो वैल्यू आई है इन सभी को प्लस कर दो, वो आ गया हमारे पास 124, summation X I minus X bar. अब मीन डेविएशन फ्रॉम मीन निकालना है, एम डी एक्स बार लिखते हैं इसको, तो यहाँ फॉर्मूला लिख देना summation of X I minus X bar upon में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यानी कि एन स्मॉल एन, तो डिवाइड करके आपके पास आ जाएगा mean deviation from mean that is 6.2।
ठीक है? टॉपिक सेम ही है, बस फ़र्क क्या है मीन निकालने का। जैसे इंडिविजुअल सीरीज़ में मीन अलग तरीके से निकालते थे हम लोग, डिस्क्रीट में अलग निकालते थे, कॉन्टीन्यूस में अलग निकालते थे। जैसे नेक्स्ट हम हमारा डिस्क्रीट सीरीज़ का है, एक्स आई गिवन है आपको, एफ आई गिवन है, ठीक है। तो अगर आपके पास कैलकुलेशन छोटी है तो हम डायरेक्ट मेथड यूज़ करते थे, अदरवाइज हम स्टेप डेविएशन है, शॉर्टकट है। तो पहले एफ आई एक्स आई निकाल लिया, eight into three, ten into two, fifteen into four, twenty into seven, twenty five into four, thirty two into three, two into three, thirty five into seven निकाल लिया। अब मीन का फॉर्मूला हमारे पास डायरेक्ट मेथड क्या होता था, summation of F I X I upon में समीशन ऑफ एफ आई। तो मीन हमारे पास आ गया six eighty five by thirty, that is twenty two point eight. अब जो मीन आ गया हमारे पास, ठीक है, उसमें क्या करना है, X I minus X bar, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली है ये, तो X I minus X bar निकाल लो, मतलब eight minus twenty two point eight, ten minus twenty two point eight, fifteen minus twenty two point eight, twenty minus twenty two point eight, twenty five minus twenty two point eight, thirty two minus twenty two point eight, thirty five minus twenty two point eight. फिर मॉडुलस वैल्यू मैंने साथ ही निकाल दी। फिर हमें पता है कि जहाँ एफ आई होता है उसका यूज़ तो होता ही है, जैसे हमने यहाँ पे किया है। इसको अब सारे को एफ आई से मल्टीप्लाई कर दो, जैसे थ्री से इसको, टू से इसको, फोर से इसको, सेवन से, फोर से, थ्री से, सेवन से ऐड किया, two forty two point six आ गया। अब क्या आया, summation F I X I upon में, sorry F I X into X I minus X bar upon summation F I लिख सकते हो या कैपिटल एन। कैपिटल एन का मतलब यहाँ पे समीशन एफ आई है, क्योंकि जहाँ पे एन की बारी होती है कैपिटल एन की, वहाँ पे समीशन एफ आई, क्योंकि एफ आई हो तो यही आएगा। इसको सॉल्व करके आया two forty two point six, forty two point six upon thirty, summation of F I था, डिवाइड करके आपके पास ये आ गया, ठीक है। फिर है कॉन्टीन्यूस सीरीज। कॉन्टीन्यूस सीरीज में आपको पता है इंटरवल्स गिवन होंगे, गिवन है। एक्स आई कैसे निकालते हैं, lower limit plus upper limit by two, यानी क्लास मार्क, ठीक है। Zero plus ten by two five, ten plus twenty by two fifteen, twenty plus thirty by two twenty five, ऐसे दो निकाल के गैप कितने का, टेन टेन का, बस आगे बढ़ाते जाओ। एफ आई आपको गिवन। अब देखने में कैलकुलेशन ठीक सी लग रही है, छोटी लग रही है, तो हमने यहाँ पे स्टेप डेविएशन नहीं यूज़ किया, शॉर्टकट नहीं यूज़ किया, डायरेक्ट यूज़ कर लिया। एफ आई एक्स आई निकाल लिया, मीन कितना आ गया, forty five hundred by hundred. कैसे निकाला ये हमने, X bar is equal to summation F I X I upon में एन या समीशन एफ आई, तो हमारे पास आ गया फोर्टी फाइव मीन। अब उसके बाद वही सेम मैंने पूरा सम नहीं किया, वही X I minus X bar का मोड निकालोगे, फिर एफ आई से मल्टीप्लाई करोगे, फिर उसके बाद summation F I X I minus X bar upon में समीशन एफ आई निकालोगे, ठीक है। फिर आपका next topic mean deviation from median. इसमें क्या है, हम डेविएशन फ्रॉम मीडियन निकाल के उसका मीन निकाल लेंगे। अब सिंपल सीरीज जैसे आपके पास हो तो हम पहले क्या करते हैं, डाटा को अरेंज करते हैं असेंडिंग ऑर्डर में। ये डाटा था आपके पास, ये सारा, ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन है लास्ट में आपके पास, ठीक है।
तो पहले आप असेंडिंग ऑर्डर में सेट करेंगे। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारे पास क्या है, ओड है। अगर ओड हो तो हम क्या करते हैं, N plus one by two, यानी eleven plus one by two. Six observation आपका क्या हो गया, मीडियन हो गया। अगर इवन होती तो आप दो टर्म्स निकालते, एन बाई टू और N by two plus one का मीन निकालते। इनको हमने क्या किया, पहले असेंडिंग ऑर्डर में सेट किया। तो मैंने ऐसे भी सिखाया, इक्वल नंबर ऑफ टर्म्स आगे पीछे से छोड़ दो, जो बीच में रह गया वो आंसर मीडियन का। कई बार हम फॉर्मूला भूल जाएँ तो, तो मीडियन आ गया नाइन। अब मीडियन अगर नाइन आ गया उसके बाद हमें निकालना है वही सेम डाटा को रखा, X I, X I minus median निकाला, उसका मॉडुलस वैल्यू निकाल लिया, ठीक है। फिर उसके बाद समीशन कर दिया, summation of X I minus median upon में एन कर दिया, कितना आया फिफ्टी एट अपॉन इलेवन, उसको डिवाइड करके फाइव पॉइंट टू सेवन आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डिस्क्रीट सीरीज का, इसमें बस मीडियन का फॉर्मूला थोड़ा चेंज हो जाएगा, बाकी सारा काम वैसे ही है। वही एक्स आई गिवन है, एफ आई गिवन है, इसमें हमें सी एफ निकालना पड़ता है। सी एफ कैसे निकालते हैं, इसको सेम रखा, four plus three seven, seven plus five twelve, twelve plus two fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus five twenty three, twenty three plus four twenty seven, twenty seven plus three thirty. अब थर्टी इवन है तो वही एन बाई टू और N by two plus plus one observation का मीन, यानी थर्टी बाई टू फिफ्टीन और सिक्सटीन टर्म का मीन। अब फिफ्टीन और सिक्सटीन आपका सी एफ में कहाँ लाई कर रहा है, यहाँ पे, तो उसके सामने कौन है, थर्टीन, तो thirteen plus thirteen by two, क्योंकि फिफ्टीन और सिक्सटीन ऑब्जर्वेशन का मीन दोनों उसी में लाई कर रहे तो थर्टीन और थर्टीन दो बार प्लस करेंगे, बाई टू करेंगे क्योंकि मीन निकालना है, तो थर्टीन ही हमारा क्या आ गया, मीडियन आ गया। गॉट it. फिर वही X I minus median, three minus thirteen, six minus thirteen, nine minus thirteen, ये सारी वैल्यूज आ गई आपकी एक्स आई माइनस मीडियन की। फिर मॉडुलस निकाल लेना आपने एक्स आई माइनस मीडियन का, ठीक है, मतलब नेगेटिव को पॉजिटिव बना देना। फिर आपने क्या करना, एफ आई से इसकी मल्टीप्लाई कर देनी है, four into seven, five into four, two into one, four into zero, five into two. तो ये आ गया हमारे पास समीशन करके, summation F I into X I minus median, that is यहाँ पे मीडियन लिख देंगे क्योंकि ना मीन और मीडियन फिर एक जैसा लगता है, वन फोर्टी नाइन आ गया। तो मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन का फॉर्मूला होता है summation F I into X I minus median upon में एन, यानी कि one forty nine upon thirty. जब forty nine, one forty nine upon thirty करेंगे तो हमारे पास four point nine nine six आएगा, बुक में आपके फाइव लिखा हुआ है तो आप वो फोर पॉइंट नाइन सिक्स ही लिखिए एग्जैक्ट वैल्यू, ठीक है, क्योंकि इन्होंने राउंड ऑफ करके लिखा हुआ है तो आप फोर पॉइंट नाइन सिक्स ही लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कॉन्टीन्यूस सीरीज़ का। कॉन्टीन्यूस सीरीज़ है, मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन है आपके पास, क्लास इंटरवल्स गिवन है, एफ आई गिवन है, एक्स आई हम वैसे निकाल लेंगे upper limit plus lower limit by two करके। फिर सी एफ निकालेंगे, सी एफ कैसे निकालते हैं, six, six plus seven thirteen, thirteen plus fifteen twenty eight, twenty eight plus sixteen forty four, forty four plus four forty eight, forty eight plus two fifty, ठीक है। इसमें भी सिर्फ क्या है, मीडियन का फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, आपको पता ही कॉन्टीन्यूस सीरीज में हम मीडियन कैसे निकालते हैं। Median is equal to L plus N by two minus C F upon में एफ इंटू आई, जो टेंथ क्लास में आपने किया हुआ है। एन बाई टू कितना हो गया, fifty by two, summation F by two, यानी कि ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव सी एफ में कहाँ है, ट्वेंटी एट में, ज़्यादा भले हो जाए कम नहीं होना चाहिए। ये आपकी हो गई मीडियन क्लास।
ठीक है? तो लोअर लिमिट इसकी क्या हुई? ट्वेंटी। एन बाई टू कितना हमारे पास? Twenty five. सी एफ़ हमने इसके सामने वाले की लेनी होती है, ऊपर सामने वाली मतलब ऊपर की, मतलब ट्वेंटी एट है ना, थर्टीन ले लो। एफ इसकी खुद की लेनी है आपने, यानी फिफ्टीन इसके सामने वाली, इंटू आई गैप टेन, जितना इंटरवल का गैप है। इसको सॉल्व करके हमारे पास कितना आ गया? ट्वेंटी एट, क्योंकि twenty plus two by fifteen into ten, इसको कट कर लेना, twenty plus four by three, फिर एलसीएम लेके आपके पास इतना कुछ आ जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद twenty plus twenty five minus thirteen upon fifteen into ten था, इसको सॉल्व करेंगे ट्वेल्व। ठीक है, अब ट्वेल्व मैंने कट किया इसको फाइव के टेबल पे, फाइव थ्री से फिफ्टीन, फाइव टू फिर ट्वेंटी फोर बाई थ्री आएगा यहाँ पे। तो आप इसको सॉल्व कर लेना, ये आ जाएगा eight, twenty plus eight that is twenty eight. ठीक है, अब उसके बाद है नेक्स्ट आपका टॉपिक, सॉरी इसमें हमने मीडियन तो निकाल लिया, मीडियन निकालने का फिर वही सारा काम, एक्स आई माइनस मीडियन, फिर उसका मॉडुलस वैल्यू, फिर एफ आई से मल्टीप्लाई, फिर मीन डेविएशन फॉर मीडियन, सारा वैसे सेम के सेम करना है। बस हर एक जगह पे चेंज क्या है, जस्ट सीरीज़ के कारण फॉर्मूलाज में चेंज आ रहा है। फॉर्मूलाज में चेंज भी क्यों आ रहा है, क्योंकि हमारे पास मीन का अलग मेथड हो जाएगा और मीडियन का as per the type of series. Next topic आपका वेरिएंस है। वेरिएंस हमारा क्या चीज़ है, जैसे हमने X I minus X bar से निकाला है, ठीक है, इसमें हमारे पास क्या होगा, variance is defined as the mean of the square of the deviation from arithmetic mean. मतलब जैसे अपन X I minus X bar निकाला है ना, यहाँ पे X I minus X bar का मीन, वो sorry X minus minus X bar तो निकाल लेंगे, वहाँ पे मॉडुलस वैल्यू निकालती है, यहाँ स्क्वायर करेंगे, क्योंकि इसने डेफिनेशन में भी क्या बोला है, mean of the square of the deviation from the arithmetic mean, तो स्क्वायर ही किया हमने यहाँ पे। एक्चुअल में क्या है, डेफिनेशन में सारा क्लियर है, एक्स आई निकाल लो, उसका डेविएशन निकाला मीन से, फिर उसका स्क्वायर कर दो, फिर उसका मीन निकाल लो, तो वही एक्स आई ये रहा, ठीक है, सम आ गया वन फिफ्टी, मीन आ गया फिफ्टीन, सब में से फिफ्टीन माइनस कर दिया, फिर स्क्वायर कर दिया। अब इसका मीन मतलब मीन कैसे निकलता है, सबको ऐड करो, बाय नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर दो, तो summation X I minus X bar का होल स्क्वायर कितना आ गया three thirty, number of observation हमारे पास टेन थी, डिवाइड करके थर्टी थ्री आंसर आ गया। ठीक है, ये सिंपल सीरीज़ के लिए है, इसमें भी टाइप ऑफ सीरीज़ के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। जैसे मैंने अब डिस्कस किया है, डिस्क्रीट का नहीं किया, डिस्क्रीट का आपको पता ही है कैसे निकालना है मीन। अब मैंने कॉन्टीन्यूस का किया है, कॉन्टीन्यूस का भी क्यों किया मैंने, क्योंकि इसमें हमारे पास क्या है, स्टेप डेविएशन मेथड यूज़ कर रही हूँ जो आपके टेंथ क्लास में नहीं था। ठीक है, तो इसमें हमारे पास सी आई गिवन है, एक्स आई गिवन है, एफ आई गिवन है। आपने क्या करना है, एक्स आई निकाला है, sorry lower limit plus upper limit by two करके, अपन शॉर्टकट किया हुआ ना डी आई डी आई कैसे निकालते थे? Assume method X I minus A upon X I minus A से। तो स्टेप डेविएशन मेथड से निकाल रही हूँ। कॉन्टीन्यूज में मैं स्टेप डेविएशन को ज़्यादा प्रायोरिटी देती हूँ। लास्ट ईयर तो कट गया था। स्टेप डेविएशन में एक्यूरेसी बहुत रहती है। मीन निकालने का मेथड यही है। तो पहले डी आई निकाल लोगे आप। कैसे? पहले हम इसमें से एक अज्यूम मीन लेट करते हैं। फिफ्टी फाइव लेट कर लिया हमने। तो twenty five minus fifty five thirty five minus fifty five forty five minus fifty five sixty five minus fifty five seventy five minus fifty five eighty five minus fifty five ये आपका डी आई आ जाएगा, जैसे minus thirty minus twenty minus ten zero ten twenty thirty. उसके बाद डी आई डैश निकालते हैं या यू आई लिखा होता है कई बुक्स में, वो कैसे निकालते हैं? जो आपका डी आई आ गया उसको आप गैप से डिवाइड कर दो, गैप कितने का? टेन टेन का, तो minus three minus two minus one zero one two three. फिर उसके बाद आप क्या करो, F I D I dash निकालो, एफ आई को डी आई डैश से मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया। तो हमारा मीन का फॉर्मूला होता है X bar equals to denote करते हैं ना मीन को इससे, A plus summation F I D I dash upon summation F I into H. A कितना है हमारे पास? फिफ्टी फाइव जो हमने मानना है। Summation F I D I ये चीज़ है हमारी, समीशन एफ आई हम इसको प्लस करके निकाल लेंगे इसको, ठीक है। तो सॉल्व करके हमारे पास मीन आ गया ये। उसके बाद अभी ये सम खत्म नहीं हुआ, इसमें एक और टॉपिक भी है, वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगी। अभी आप स्टेप डेविएशन से एक बार मीन निकालने की प्रैक्टिस कीजिए। हमारे तीन टॉपिक हो गए, mean deviation from mean, mean deviation from median और सिंपल सीरीज़ के लिए वेरिएंस। अभी कॉन्टीन्यूस के लिए हम कर रहे थे, ठीक है। Thank you all.